सीएम ashok gehlot ने एक बार फिर अपना मास्टर स्ट्रोक लगाया है, जिसमें CM Gehlot ने 19 नए जिलों का रिमोट से बटन दबाकर उद्घाटन किया। साथ ही तीन संभाग के गठन के लिए नोटिफिकेशन भी जारी किया। यह महत्वपूर्ण फैसला सीएमआर में गहलोत कैबिनेट की अहम बैठक में लिया गया, जिसमें सबसे अहम फैसला 19 नए जिलों और तीन संभाग के गठन पर मोहर लगाना रहा। इस बैठक के बाद CM Gehlot ने प्रेस वार्ता की, जिसमें CM Gehlot ने रिमोट का बटन दबाकर 19 नए जिलों का उद्घाटन किया। साथ ही नए जिलों और संभाग के गठन का नोटिफिकेशन भी जारी किया। प्रेस वार्ता में सीएम ashok gehlot ने कहा कि आज राजस्थान के लिए बड़ा दिन है। 19 नए जिले बनने से विकास को गति मिलेगी। तीन संभाग बनने से आमजन को सरकारी योजनाओं का पूरा लाभ मिलेगा और प्रशासनिक दृष्टि से छोटे जिले बनने से वहां के लोगों की समस्याओं का समाधान आसान होगा। कानून व्यवस्था और प्रशासनिक अधिकारियों से लोग अपनी बात आसानी से रख सकेंगे। पहले लोगों को जिला मुख्यालय पर आने के लिए 200 किलोमीटर तक चलना पड़ता था, उनका खर्चा और समय खराब होता था, लेकिन अब 19 जिलों के गठन से लोग अपनी बात आसानी से जिला प्रशासन तक पहुंचा सकेंगे। हम 2030 का विजन लेकर चल रहे हैं। वहीं राहुल गांधी की सजा पर रोक को लेकर CM Gehlot ने कहा कि राहुल गांधी को लेकर जो कोर्ट का फैसला आया है, हम उसका स्वागत करते हैं। वहीं आगामी विधानसभा चुनाव में congress सरकार रिपीट होने की बात कही। इस प्रेस वार्ता में मंत्री परसादी लाल मीणा, मंत्री महेश जोशी, मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास और मंत्री ममता भूपेश, साथ ही मंत्री भंवर सिंह भाटी, मंत्री लालचंद कटारिया और मंत्री उदयलाल आंजना, मंत्री राजेंद्र यादव आदि मंत्री मौजूद रहे।
जिलों में प्लानिंग होनी है जिले के विकास के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए प्रयास करने हैं, सरकारी या गैर सरकारी। कानून व्यवस्था की स्थिति की बनती है, आप जानते हैं, तो एक एसपी को 200 किलोमीटर जाना पड़े जिले के अंदर, कोई घटना घटित हो गई, आप सोच सकते हो कि कितना टाइम लगता है उसको पहुंचने के अंदर वहां पर। तो मेरे ख्याल से जो अनुभव कहता है, और मैंने कई अधिकारियों से बात भी करी, उन्होंने ये कहा हम चाहते हुए भी कई बार जिला कलेक्टर साहब जा नहीं पाते जिले के अंदर। इसलिए मैं समझता हूं कि जिस रूप में ये प्रयास किया गया, ये प्रयास है अभी, तो इसमें जो प्रयोग किया हमने, तो इसमें जो अनुभव मिलेगा हमें छोटे जिलों का, बड़े जिलों का, उसके आधार पर हम चाहेंगे कि आगे जो है और संभावना बन सकती है और जिले बनाने की। इसलिए हमने जो कमेटी, रामलुभाई कमेटी है, इसका कार्यकाल भी हमने छह महीने और बढ़ा दिया है, जिससे कि और अपनी बात कह सके कोई कहना चाहे तो। तो हमारा दृष्टिकोण है विकेंद्रीकरण कैसे हो।